खंड विकास अधिकारी शशी पत्याल ने बैजनात में पदभार संभालने के पश्चा आता है। पंचायत प्रतिनिदियों पंचायत सचीवों को निर्देश जारी किये गए हैं। के लिए भी कहा जाएगा। कि कामों की अब डिले पेमिट नहीं होगी और जिन कामों में देरी हो रही हैं। और चौति बार उन्हें कामों से बाहर कर दिया जाएगा। गासखंड की 48 पंचायतों में मन्रीगा में लगबग 14 करोड विती वर्ष 31 मार्थ तक खर्च होंगे साथ ही ग्रामीन लोगों को जॉब कार्ड भी बनाये जाएंगे और उनको 120 दिन का रोजगार उपलग्द करवाये जाएगा उनने बताया कि विकासखंड में 12,774 जॉब कार्ड होल्डरों को काम दिया जाएगा बैजनात ब्लॉक में प्लानिंग वर्ष 15 वा 16 के 6 काम 16, 17 के 183, 17, 18 वर्ष के 470 काम अधूरे पड़े हैं जिनके लिए 2 मा का समय दिया गया है उनने बताया कि प्लानिंग के काम SDP राज्यसभा डिपॉजिट वर्क लंबिध हैं वो कनिस्टवा साहिक अभेंता सचिव तकनीकी साहिकों को कहा गया है कि जो भी काम अधूरे और पेंडिंग पड़े हैं उनकी फाइनल पेमेंट की जानी है वो प्लानिंग कामों में साहिक अभेंता फिल्ड में जाएं उनने कहा कि विकासकारें में अब बिलम नहीं होगा समाज शिक्षा अधिकारी मुखे से विकाएं वो खंड अधिकारी के तहट आने वाले काम समय अभी पर पूरे किये जाएंगे उनने कहा कि 5 सितंबर को बैठक सभी बिंदों पर चर्चा अविश्वास परस्तार पर चर्चा कर आगे की जाएगी पत्रकार वता के पश्चात उनने विकासकंड के अधिन आने वाले परधानों से बैठक की और उनने जरूरी निर्देश भी जारी किये हां मेरा इस विकासकंड के अंधगत जो बीपियर शर्वे उपाई युकत मोदाय के दुवारा ने दिशित किया गया है करने के लिए कहा गया है साहिब के अंसार जो भी परकॉर्मा दिया गया है उसके वारे में मतुड़ा पूरन मैं अपने समासिक्षा उखंड युजनार अधिकारी से बातचीत करके उसको जल्दी से जल्द जो अभू कारवाई करूगा और जो भी लोगों को बैरिवेट देना है वो मैं अपने उपने अपने अधिकारी नागरिक बैनास से भी डिसकस करूगा इसके बारे मैं मैं इस विकास खंड में 16 और 2018 को सुबह जोइन किया मेरा इसमें मुख्या जेंडा मन्रेगगा में लोगों को ज्यादा से ज्यादा रूमिल्गार उपलत्व करवाना होगा और जो भी विकास कार्या इस विकास में खंड में अधूरे पड़े हैं उनको पूर्ड करना होग जो प्लानिंग में वर्ष जैसे एंपी लेड है और अपने विकास खंड में किसी भी परकार की कुई समस्या है या प्रावलम है उसको मेरे को पोशिच करूगा कि मैं उसको जल्दी से जल्दी पूर्ल करूँ क्योंकि मैंने भी गीश विकास खंड में पहली वार जोइन किया और पहले भी जिल्द कांगरा में मैं अपनी शेवाई दे चुका हूं और इसमें मेरा जो जिल्द कांगरा में मैंने शेवा दी है उसमें मेरा विकास खंड कांगरा मैं चार साल में अपनी शेवा दी है उस इसी तरह हमें इसी बैजनाथ में विकास करवाँगा। मेरी ये पूरल कोसिश रहेगी कि बैजनाथ ब्लॉग को मैं मैक्सिममम उपलब्दियां करवाँ और लोगों को मैक्सिममम रोज़गार देशक हूं। थैंक्यू जन्दू